गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे विद थ्योरम्स। फर्स्ट थ्योरम है state J is persistent if and only if summation over n is equals to 0 to infinity P J J in n step is also infinity. Proof start करते हैं इसका। देखो इसमें क्या कहा है, जो स्टेट जे है वो परसिस्टेंट कब कहलाएगी, इफ एंड ओनली इफ अगर हम समेशन देखें n is equals to 0 to infinity P J J N step में तो वो क्या आ जाए, इन्फिनिटी आ जाए। या फिर अगर ऐसा है तो हम क्या बोल देंगे, जो जे स्टेट है वो कैसी है, परसिस्टेंट है, इफ एंड ओनली इफ में है। तो स्टार्टिंग कर रहे हैं हम let P J J S is equals to summation n is equals to 0 to infinity P J J N S N is equals to 1 plus summation n is equals to 1 to infinity P J J N S N. और जो S है उसका मॉड लेस देन 1 है, मतलब माइनस वन से लेके 1 के बीच में लाई करेगा। तो देखो अब हम इसकी स्टार्टिंग कर रहे हैं, क्योंकि हमने n is equals to 0 का केस अलग कर दिया है और 1 से लेके इन्फिनिटी तक का केस अलग चला रहे हैं। And capital F J J over S हमने लिया है summation n is equals to 0 to infinity F J J N S N is equals to summation n is equals to 1 to infinity F J J N S N, जहाँ पे mod of S less than 1 है। इसमें भी देखो हमने n is equals to 0 जब पुट किया है तो उस टाइम पे क्या बन जाएगा, 0। तो हमने n is equals to 1 to infinity लिया है। ये दोनों हमने क्या लिए हैं, ये लिए हमने जनरेटिंग फंक्शंस। जनरेटिंग फंक्शन लिए हैं हमने किस सीक्वेंस के, ऑफ सीक्वेंस। पहला सीक्वेंस लिया है हमने पी जे जे एन, ये इसके लिए है, और दूसरे वाला हम ले रहे हैं एफ जे जे एन, रिस्पेक्टिवली लिख देते हैं सो दैट आपको कंफ्यूजन नहीं हो। जो फर्स्ट वाला है वो जनरेटिंग फंक्शन लिया है इस सीक्वेंस के लिए, सेकंड वाला इसके लिए लिया है। अब हम कह रहे हैं also we know that for n is greater than equal to 1, P J J N is equals to summation r is equals to 0 to n F J J R P J J N minus R. ये हमने पहले जो फर्स्ट पैसेज वाली थ्योरम थी वहाँ से लिखा है। अब हम इसको क्या कह रहे हैं, multiplying Both sides by Sn and summing over n. पहले एस एन से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों साइड में और समेशन लगा देंगे एन के लिए। तो समेशन लगा दिया n greater than equal to one, P J J N S N is equals to summation greater than one और r is equals to zero to n, ये तो था ही, F J J R P J J N minus R into S N ही आ गया है। अब हम इसको सॉल्व करें, देखो ये वाला कौन सा बन गया है part, n greater than equal to one, यही वाला है ना समेशन, वन से लेके आगे मतलब वन से इन्फिनिटी वाला यही पार्ट है, लेकिन ये वन नहीं है इसके साथ, मतलब इस वन को इस साइड शिफ्ट कर दें तो ये क्या आ जाएगा, P J J S minus one. और अब इसको देखते हैं, हमने पढ़ा था n is equals to one to n, one to infinity S J J F J J N S N, one to infinity F J J S N into this. तो ये वाला देखो, ये टर्म जो इसके अंदर है, ये मैंने अब सर्कल टाइप ड्रॉ किया है, तो ये क्या बन जाएगा, capital F J J, capital F J J, और जो बचा हुआ है उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, उसको पी जे जे में ले रहे हैं, P J J S into F J J S. अब नेक्स्ट देखो, पी जे जे एस दोनों साइड है इसलिए उसको इधर ले आते हैं, F J J S is equals to zero, दोनों में से P J J S common ले लेते हैं, इसको इस साइड शिफ्ट कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा, P J J S is equals to one upon one minus F J J S. ये आ गई ये टर्म, जहाँ पे एस का जो मॉड है वो क्या है, लेस देन वन है। अब अगर मैं इस पर लिमिट लगाऊं, limit S tending to one P J J S, तो इस साइड क्या आ जाएगा, सेम लिमिट दोनों साइड लगाएंगे पहले। अब ऊपर तो कुछ है ही नहीं लिमिट लगाने के लिए, वन है सिंपली, तो लिमिट कहाँ लग जाएगी, नीचे।
ये आ जाएगी लिमिट। अब हम एबल्स लेमा का यूज़ करेंगे तो उससे हमारे पास आ जाएगा P J J one, S की जगह वन आ जाएगा, one minus F J J one. If J is persistent, अगर जे परसिस्टेंट है then F J J one क्या हो जाएगा, वन बन जाएगा। सिमिलरली जो capital P J J one है वो क्या बनेगा, और इन्फिनिटी, क्योंकि परसिस्टेंट की स्टेट का मतलब ये होता है। तब हम इसका यूज़ करके यहाँ से निकाल लेंगे ऐसे ही। अच्छा देखो इसने क्या कहा है कि अगर परसिस्टेंट है तो इसका मतलब ये होता है, मैंने आपको पहले भी डेफिनेशन में बताया था, एफ जे जे वन क्या हो जाएगा, वन होगा। वरना अगर वन से छोटा है तो हम क्या कहते थे कि वो ट्रांजिएंट है। परसिस्टेंट का मतलब जो कैपिटल एफ जे जे है ये क्या होगा, वन। तो आप इसे वन पुट करो तो क्या आएगा यहाँ पे देखो, इसको वन पुट कर रही हूँ तो पी जे जे वन क्या आ जाएगा, one upon one minus one, one upon zero is infinity. तो अब कहीं पे भी परसिस्टेंट आएगा तो उसका मतलब ये दोनों है। नेक्स्ट अब कन्वर्स प्रूव करेंगे, क्योंकि ये कैसी थ्योरम है, इफ एंड ओनली इफ में है। तो conversely if J is transient लिया है मैंने पहले, देन अगर जे ट्रांजिएंट है तो इसका मतलब ट्रांजिएंट का कि एफ जे जे एस, क्योंकि यहाँ पे तो वन लिया था ना हमने एस को तो पुट कर दिया, वरना जो भी एफ जे जे है वो कैसा होगा, लेस देन वन होगा। अगर ये लेस देन वन है तो इसकी जो लिमिट आएगी S tending to one F J J S वो भी कैसी रहेगी, लेस देन वन रहेगी। This implies limit S tending to one F J J S. जब वन से छोटी है लिमिट तो इसका मतलब इन्फिनिटी से भी छोटी है। कोई चीज़ अगर वन से, ये वन है, वन से इधर है, कम है, तो इसका मतलब इन्फिनिटी से भी तो कम है, तो वही यूज़ किया है हमने यहाँ पे। That means summation N P J J N is also less than infinity. ये आज इसकी वैल्यू यही होती है, तो हमने कह दिया कि ये इन्फिनिटी से कम है, दैट मीन्स ये भी इन्फिनिटी से कम है। तो हमने शो कर दिया है अगर जे ट्रांजिएंट है दैट मीन्स समेशन एन के ऊपर लगा रहे हैं हम पी जे जे एन, ये कैसा होगा, लेस देन इन्फिनिटी होगा। तो इसका मतलब क्या है, अगर परसिस्टेंट होगा तो ये क्या हो जाएगा, इक्वल टू इन्फिनिटी। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि हमने कंक्लूड कर लिया है कि अगर जे ट्रांजिएंट है तो ऐसा है, दैट मीन्स लिमिट लगा दे अगर हम एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी, अगर एन को इन्फिनिटी पुट करें तो पी जे जे एन किसको टेंड कर जाएगा, ज़ीरो को।
अगर ये दिया है जे ट्रांजिएंट है that means summation over n P J J n less than infinity है, तो अगर हम लिमिट लगाएँगे एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी तो किसको टेंड करेगा, ज़ीरो को। और state space of a finite Markov chain must contain at least one persistent state, कम से कम एक परसिस्टेंट स्टेट उसके पास होगी। फिर है नेक्स्ट रिमार्क ही बता रही हूँ मैं आपको ये सारे। सेकंड बल्कि लिखना चाहो लिख लो, ये तो फर्स्ट हो गया, सेकंड बन जाएगा आपका state space of a finite Markov chain contains, must contain, must contain at least one persistent state. कम से कम एक persistent state ज़रूर होगी उस मार्कोव चेन के पास। थर्ड पे आता है, फिर थर्ड पे आ जाएगा if K is transient state, if K is a transient state and J is arbitrary. हमने जो K है वो कैसी स्टेट ली है, ट्रांजिएंट, और J कैसी ले ली, कोई भी आर्बिट्रेरी स्टेट है, then summation over n लगा लें, P J to K in n step is convergent. ये कैसी हो जाएगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी। और आपने सीक्वेंस एंड सीरीज़ में ये पहले ही पढ़ा होगा कि जो कन्वर्जेंट होती है सीरीज़, that means उसकी जो एनथ हमारी एनथ एलिमेंट होता है वो किसको टेंड कर जाता है, ज़ीरो को। ये आ गया यहाँ से, इसको दोबारा रीड कर देती हूँ। के कैसी है, एक ट्रांजिएंट स्टेट है, जे कैसी है, कोई भी स्टेट है आर्बिट्रेरी। तो हम क्या कह रहे हैं, समेशन पी जे के, मतलब जो सीरीज है P J to K N step में ये कैसी होगी, कन्वर्जेंट होगी। मतलब कोई भी स्टेट जब ट्रांजिएंट पे जाएगी इन एन स्टेप, कितना भी स्टेप हो वो, वो कैसी होगी, कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट का मतलब क्या होगा, अगर हम लिमिट लगाएँगे इस पे तो ये क्या इसको टेंड करेगा, ज़ीरो को टेंड कर जाएगा। अच्छा, किसी में एक स्टेप है, मुझे लग रहा है आपको इसमें डाउट आएगा तो मैं इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ एक बार। ये वाला स्टेप मैं इसको दोबारा नोट डाउन कर लेती हूँ और इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देती हूँ। ये वाला तो आ गया होगा आपको समझ में कि ये कैसे पुट किया है। इसमें बता देती हूँ, summation n greater than one, summation r is equals to zero to n F J J R P J J N minus R S N है।
तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस एस की पावर को बाइफर्केट करेंगे। Summation n greater than one, summation r is equals to zero to n, F J J R P J J N minus R S N minus R अलग कर लेंगे और एस आर अलग कर लेंगे। देखो इन दोनों को जब वापस अगर हम मिलाएंगे तो एस एन ही बनना है। अब लेकिन हम क्या करेंगे, इस एस आर वाली को तो इसके साथ जोड़ लेंगे और इसको इसके लिए ले लेंगे। तो पहले इसकी बात कर रहे हैं, ये वाला देखो अब मैं कहाँ से लिख रही हूँ। पी जे जे क्या था हमारा, summation n is equals to zero to infinity P J J N S N, यही था। P J J S N minus R, sorry N minus R S N minus R, मतलब जो पी जितने स्टेप ऊपर ले रहा है उतने ही एस लेगा। यहाँ एन था तो यहाँ भी एन है, तो यहाँ अगर एस एन माइनस आर है तो यहाँ भी एन माइनस आर है। तो ये क्या बन गई है हमारे पास, इसके साथ मिला के पी जे जे एस। अब देखो इसको F J J R S R, F J J N S N, मतलब जितना यहाँ उतना यहाँ। तो आप ये मत समझना यहाँ पे एन था वहाँ पे आर है, वो सिर्फ हमारे स्टेप है, नंबर ऑफ स्टेप। ये मिला के क्या बन जाएगा, capital F J J S. तो ये ऐसे आया देखो यहाँ से।